तुम्हें मिस करता हूँ, तुम्हारी कसम।
तो हेलो दोस्तों, कैसे हो सब लोग? आशा करता हूँ ठीक हो। तो दोस्तों आज हम कुछ इस टाइप का trending WhatsApp status video editing करेंगे। तो इस टाइप का स्टेटस वीडियो कैसे बनाते हैं वो जानने के लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा और वीडियो को मत स्किप करिए, वीडियो को शुरू से लेकर शेष तक देखते रहिए। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को आपको लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब करके साइड पर नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर देना है। और सारे फाइल का डाउनलोड आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगा। तो आप इसने Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन हो जाइए। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले आपको वीएन एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। इस ऐप का डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वीएन एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद नीचे एक प्लस का आइकन मिल जाएगा, तो उसमें इस पर क्लिक करना होगा। तो उस आपको न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। तो उस आपको गैलरी पे जाना होगा और आपको एट सेकेंड का एक टेम्पलेट वीडियो मिल जाएगा। तो सिंपली उस वीडियो को आपको सिलेक्ट करना होगा और वीडियो को सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे एरो पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों इस वीडियो का डाउनलोड लिंक आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। तो लिरिक्स वीडियो को ऐड करने के बाद इस वीडियो के लास्ट पे आ जाना है और लास्ट पे एक ब्लैक इमेज मिल जाएगा। तो सिंपली इस इमेज को सिलेक्ट करके यहाँ से आपको डिलीट करना होगा। उसे आपको लास्ट पे एक प्लस का आइकन मिल जाएगा, तो इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आपको जाना होगा फोटो पे। तो उसे आपको गैलरी पे आ जाना है और आप स्टेटस वीडियो में जो इमेज को यूज़ करना चाहते हो उस फोटो को सिलेक्ट करना होगा। तो फोटो को सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे एरो पे क्लिक कर देना है। तो उसे आपको फोटो के लास्ट पे आ जाना है और फोटो का ड्यूरेशन को आपको ज़्यादा कर लेना है। तो उसे आपको फोटो को एडजस्ट करना होगा। तो सिंपली फोटो को सिलेक्ट करिए और यहाँ पे आपको फोटो को सेट कर लेना है। तो उसे आपको एक ऑडियो को ऐड करना होगा। तो simply tap to add music पे जाना होगा और यहाँ पे आपको म्यूजिक पे क्लिक कर देना है। उसे आपको माई म्यूजिक पे जाना होगा और यहाँ पे आपको फाइल पे जाके उस म्यूजिक को ऐड कर लेना है। तो सिंपली मैं माई म्यूजिक पे जाता हूँ और यहाँ पे आपको इस म्यूजिक को यूज़ करना होगा। तो म्यूजिक को सिलेक्ट करने के बाद आपको इस म्यूजिक पे बीट को मार्किंग करना होगा। तो सिंपली बीट्स ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो उस वक्त आपको सबसे पहले म्यूजिक को प्ले करके सुनना होगा और जहाँ पे भी बीट होगा इस रेड फ्लैग आइकन पे क्लिक करके आपको बीट को मार्किंग कर लेना है। तो उस वक्त आपको यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना होगा और यहाँ पे आपको 8.30 सेकेंड पे आ जाना होगा। उस वक्त आपको यहाँ पे रेड फ्लैग आइकन पे क्लिक कर देना है। तो उस वक्त आपको यहाँ पे बहुत सारा बीट मिल जाएगा। तो सिंपली इन सारे बीट को आपको मार्किंग कर लेना है। तो मैं सेकंड बीट को मार्किंग कर लेता हूँ। उस वक्त आपको थर्ड बीट को मार्किंग करना होगा। तो ऐसे करके आपको जितनी भी बीट मिल जाएगा उसको मार्किंग करना होगा। टोटल आपको 19 बीट को मार्किंग करना होगा।
तो दोस्तों टोटल आपको 19 बीट को मार्किंग करना होगा। तो बीट को मार्किंग करने के बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। तो फिर से आपको ओके पे क्लिक करना होगा। तो उस तक पे यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके लास्ट पे आ जाना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको इमेज को सिलेक्ट करना होगा। और दोस्तों इमेज को टोटल आपको 19 बार स्प्लिट करना होगा। तो सिंपली इमेज को सिलेक्ट करिए और नीचे एक ऑप्शन मिल जाए स्प्लिट का, तो सिंपली स्प्लिट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो उस वक्त आपको फिर से स्क्रॉल करके यहाँ पे स्प्लिट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो दोस्तों ऐसा करके आपको टोटल 19 बार फोटो को स्प्लिट कर लेना है। और दोस्तों अभी तक मैं वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके साइड पे नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर देना है। फोटो को टोटल 19 बार स्प्लिट करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके यहाँ पे आपको फर्स्ट पे आ जाना है। तो उस वक्त आपको सेकंड बीट को सिलेक्ट करना होगा और फर्स्ट फोटो का जो ड्यूरेशन है इसको एडजस्ट करके आपको यहाँ तक कर लेना है। तो उस वक्त आपको थर्ड बीट को सिलेक्ट करना होगा और सेकंड इमेज का ड्यूरेशन को आपको यहाँ तक कर लेना है। तो ऐसे करके आपको बीट के हिसाब से इमेज का ड्यूरेशन को आपको एडजस्ट कर लेना है। तो सारे फोटो का ड्यूरेशन को आपको बीट के हिसाब से एडजस्ट करने के बाद इमेज को सिलेक्ट करना होगा और नीचे एक एफएक्स का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। और दोस्तों यहाँ पे आपको जूम आउट का एक इफेक्ट्स मिल जाएगा। तो सिंपली इस इफेक्ट को आपको सिलेक्ट कर लेना है और इस इफेक्ट का जो ड्यूरेशन है इसका ड्यूरेशन को आपको लास्ट तक करना होगा। उस आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाए अप्लाई टू ऑल का, तो सिंपली इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो उस वक्त आपको सारे इमेज में ट्रांजिशन इफेक्ट को ऐड करना होगा। तो सिंपली प्लस आइकन पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके लाइट ट्रांजिशन इफेक्ट को सिलेक्ट करना होगा। और दोस्तों इसका जो ड्यूरेशन है इसको थोड़ा सा कम कर लेना है और अप्लाई टू ऑल पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों उसके बाद trending WhatsApp status video ready हो जाएगा, कुछ स्टेप को देखने मिलेगा। तो इस वीडियो को एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपली शेयर ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको बीट रेट को ज़्यादा करके ओके पे क्लिक कर देना है। तो इतना ही था वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके साइड पे नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर देना है और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो मिलते हैं और एक न्यू एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।